आप लोगों को ये बात बताने की ज़रूरत तो नहीं है कि हाल ही में हमारे देश में भारत और पाकिस्तान के बीच में काफ़ी ख़राब स्थिति चल रही थी, जहां हमारे देश के वायुसेना के एक बहादुर सैनिक विंग कमांडर अभिनंदन को पाकिस्तान की सेना द्वारा बंदी बना लिया गया था। किंतु भारत द्वारा पाकिस्तान को जेनेवा संधि का हवाला दिया गया, जिसके कारण पाकिस्तान को विंग कमांडर अभिनंदन को रिहा करना पड़ा। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि जेनेवा समझौता क्या होता है? तो इस video में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे Geneva convention के बारे में। जेनेवा समझौता दो देशों के बीच युद्ध के दौरान किया गया एक समझौता है, जिसमें चार समझौते और तीन प्रोटोकॉल शामिल हैं। इसके तहत युद्ध में मानवीय उपचार के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के स्टैंडर्ड को स्थापित किया जाता है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो जब दो देशों के बीच युद्ध होता है और युद्ध के दौरान कोई सैनिक या नागरिक सीमा पार यानी दुश्मन के देश की सीमा में पहुंच जाता है तो उस पर अंतर्राष्ट्रीय कानून लागू हो जाता है और उस सैनिक को प्रिजनर ऑफ वॉर भी कहा जाता है। इस कानून के तहत कुछ नियम बनाए गए हैं, जिसमें यह कहा गया है कि दुश्मन देश द्वारा उस सैनिक के साथ कैसा बर्ताव किया जाना चाहिए और उस सैनिक को उसके देश वापस भेज देना चाहिए। आइए जानते हैं Geneva convention के इतिहास के बारे में। जेनेवा समझौते का इतिहास कई साल पुराना है। एक बार स्विस व्यापारी हेनरी दुनांत, जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता, रेड क्रॉस के संस्थापक और पहला शांति नोबेल पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति थे, ये अठारह सौ उनसठ में सोल्फेरिनो की लड़ाई के बाद घायल सैनिकों से मिलने गए। वे उन सैनिकों की मदद के लिए उपलब्ध सुविधाएं, सुरक्षा कर्मचारी और मेडिकल ट्रीटमेंट की कमी देखकर काफ़ी हैरान थे। परिणाम स्वरूप उन्होंने अठारह सौ बासठ में युद्ध के डरावने दृश्य को अपनी एक पुस्तक अ मेमोरी ऑफ सोल्फेरिनो प्रकाशित की। उस पुस्तक में उन्होंने युद्धकाल के अनुभवों पर अपने विचार प्रकट किए थे। इन्हीं अनुभवों से उनके मन में जेनेवा समझौते के प्रस्ताव का विचार भी आया, जिसे उन्होंने लोगों के बीच प्रस्तुत किया। इसके बाद जब भी जेनेवा समझौते का संशोधन किया गया, वह अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस द्वारा ही किया गया है। वैसे तो Geneva convention में चार समझौते और तीन प्रोटोकॉल शामिल है, लेकिन हम इस video में सिर्फ उस समझौते की बात करेंगे जिससे हमारे भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन पाकिस्तान से वापस आ पाए। समझौता नंबर तीन। इस तीसरे जेनेवा समझौते को युद्ध या युद्ध के अलावा किसी अन्य आर्मी लड़ाई में कैदियों के उपचार या प्रिजनर ऑफ वॉर के लिए लागू किया गया था। इस समझौते के तहत युद्धबंदी सैनिक, जिसे प्रिजनर ऑफ वॉर भी कहा जाता है, इसे अपने देश वापस भेज दिए जाने के बारे में कहा गया है। इस समझौते ने द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सन उन्नीस सौ उनचास में सन उन्नीस सौ उनतीस के जेनेवा समझौते की जगह ली।
इस तीसरे जेनेवा समझौते के चलते भारत के विंग कमांडर पाकिस्तान से भारत वापस आ पाए, जिनकी खुशी पूरे भारत ने मनाई। I hope ये छोटी सी जेनेवा कन्वेंशन की जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये video आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, share और चैनल को subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।